नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Yogesh Rana और सवाल यह है कि क्या Eknath Shinde Shiv Sena के अधिग्रहण की तरफ एक और कदम बढ़ाते हुए दिख रहे हैं या एक और कदम बढ़ा चुके हैं? इस सवाल को किए जाने के कई सारे कारण हैं। पहला कारण, कई दिनों से मीडिया में एक खबर चल रही है और खबर यह है कि Shiv Sena के 18 में से 12 सांसद जल्द ही शिंदे गुट के पास पहुंच सकते हैं और यह सब राष्ट्रपति चुनाव से पहले ही हो सकता है। सबसे पहले इसी खबर पर आते हैं, इसके बाद अन्य कारणों की बात करेंगे जो महाराष्ट्र को लेकर चल रहे हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि Shiv Sena के सांसद राहुल शेवाले ने Uddhav Thackeray को एक चिट्ठी लिखी है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि राष्ट्रपति चुनाव में पार्टी के सभी सांसदों को एनडीए उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू का समर्थन करने का आदेश दिया जा, दिया जाना चाहिए। यह उन्होंने अपने पत्र में निवेदन किया है। इसको इस तरह से समझना चाहिए, Uddhav Thackeray कह रहे हैं कि भाजपा उनकी पार्टी को खत्म करना चाहती है और वहीं Uddhav Thackeray के सांसद महोदय कह रहे हैं कि राष्ट्रपति चुनाव में भाजपा का साथ देना चाहिए, भाजपा के साथ खड़े हो जाना चाहिए, भाजपा के उम्मीदवार को वोट देना चाहिए। इसके अलावा इस पर बात करेंगे, लेकिन एक और सांसद है जिन्होंने Uddhav Thackeray को चिट्ठी लिखी है और वो है सांसद भावना गवली। उन्होंने भी Uddhav Thackeray को एक पत्र लिखा है और उन्होंने अपने पत्र में लिखा है, Eknath Shinde और उनके साथ जाने वाले विधायक शिवसैनिक है, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो। उन्होंने अपने पत्र में यह भी लिखा है कि ये शिवसैनिक हिंदुत्व के लिए लड़ रहे, उनके खिलाफ कार्रवाई न की जाए। इस तरह की मीडिया रिपोर्ट आई है और बीबीसी ने इस पर एक बड़ी रिपोर्ट छापी है। यह कमाल की बात है, ये Uddhav Thackeray के सांसद कह रहे हैं। इससे एक बात तो साफ हो जाती है कि Uddhav Thackeray के सांसद भी दो भागों में बट चुके हैं। अब कितने किस तरफ जाएंगे और कितने किस तरफ रहेंगे यह तो आने वाला समय ही बताएगा, लेकिन वो समय दूर नहीं है, क्योंकि राष्ट्रपति चुनाव के दौरान यह सब पता चल ही जाने वाला है, क्योंकि उस समय तो वोटिंग होनी ही होनी है और राष्ट्रपति चुनाव 18 जुलाई को होना है। वैसे एक बात पर और ध्यान दिया जाना चाहिए और वो यह कि अभी Uddhav Thackeray और शिंदे के बीच Shiv Sena को लेकर कोई कानूनी फैसला नहीं हुआ है और ना ही Eknath Shinde के साथ आए विधायकों ने किसी अन्य पार्टी में विलय किया है और वो अभी खुद को Shiv Sena का ही हिस्सा बता रहे हैं और मामला सुप्रीम कोर्ट तक गया हुआ है। और दूसरी बात, अभी Shiv Sena, एनसीपी और कांग्रेस का गठबंधन भी जारी है। ये सारे के सारे अभी जो मौजूदा समीकरण है ये है और इसी के बीच में दो बातें और भी महत्वपूर्ण हैं। एक, अभी यह दबाव की राजनीति चल रही है, क्योंकि सांसद इतने जल्दी फैसला नहीं करेंगे, वो इतना तो इंतजार करेंगे ही कि Eknath Shinde का नया ठिकाना क्या रहने वाला है, वो Shiv Sena रहने वाली है, भाजपा रहने वाली है या फिर कोई और घर। इसीलिए कानूनी लड़ाई के साथ साथ यह दबाव की राजनीति का खेल चल रहा है, ऐसा मैं मानता हूं। इसमें कौन जीतेगा कौन हारेगा इसका अभी इसके परिणाम के लिए अभी इंतजार करना चाहिए। इसी के साथ एक और बात है, भाजपा इस पूरे मामले में बहुत ही संभल संभल कर शुरू से ही कदम उठा रही है। पहली बात, भाजपा ने ये पूरी कोशिश की है कि उस पर ये ब्लेम ना आए कि Shiv Sena को तोड़ने में, Eknath Shinde को अलग-अलग प्रदेशों में घुमाने में भाजपा का सीधा कोई हाथ है। ये अलग बात है कि पर्दे के पीछे भूमिका में भाजपा रही है, लेकिन वह बड़े बच-बच पर चलती रही है और इसीलिए Devendra Fadnavis को डिप्टी सीएम बनाया गया है, क्योंकि भाजपा शक्ति संतुलन को बनाए रखना चाहती है। अगर Devendra Fadnavis को बाहर रखा जाता तो शिंदे के शक्तिशाली होने का, बहुत ज्यादा शक्तिशाली होने का भय पैदा हो जाता और Devendra Fadnavis को मुख्यमंत्री बनाया जाता तो उससे दूसरे समीकरण गड़बड़ा जाते। जैसे अब तो Shiv Sena के सांसद और Shiv Sena के बहुत से लोग Uddhav Thackeray को चिट्ठी लिख रहे हैं या फिर कह रहे हैं, शिंदे गुट को शिवसैनिक बता रहे हैं और शिंदे गुट खुद भी खुद को शिवसैनिक और अपने साथ विधायकों को शिवसैनिक कह रहे हैं। इसके पक्ष में कई सारे लोग बोल भी रहे हैं। लेकिन आप सोचिए, अगर यह सब कहने का मोरल अधिकार इन लोगों के पास उस समय नहीं होता यदि मुख्यमंत्री की कुर्सी पर Devendra Fadnavis बैठ गए होते, क्योंकि उस वक्त एक सीधा मैसेज चला जाता कि भाजपा ने सत्ता को हथिया लिया है। यह एक समझने वाली बात है। इसीलिए महाराष्ट्र में चल रही राजनीतिक उधेड़बुन लंबी चलेगी और इसके परिणाम बहुत धीरे-धीरे आकार लेंगे। राजनीति इसी तरीके से सफर तय करती है। नमस्कार, आप बने रहे मेरे साथ।